परम सन्मानियो गुर्वरू गुरु खालचा सा संगच जी वाह गुरुजी का खालचा वाह गुरुजी की फटे आद कालतों लेके परमात्मा इस तर्ती ते अनेक वार अवतार लेके दुखी जीवां दे दुख दूर करन लई ओंदे रिंदे हन शास्त्रा विच परमात्मा दे पूरण अवतार अते अंशा अवतार हुंदे रिंदे हन कई बारी पर्मातमा माँ पुर्षादे रूप वेच जीव जगद्धा कल्यान करन लई दर्शन दे रेंदे हां जे समय बाबा शेरीचान जी महराज जीने शेरीगुर्णानग देवजी देकार माता सुलखणी जीदी कुखा अवतार तार्म किता सी ओस समय संसार दे विच पापियां द्वारा अत्यांत दुराचार किता जा रहा सी सारियां मर्यातावा नश्ट करके राजा लोग मनमानी का रहे सन जिस तरह आजकल हो रहा है ओस विले सुल्तानपुर लोदी दी तर्थी ते बाबा शिरीचांजी महराई ने संसार दी रख्याले अवतार तार्ण किता जनम समय बाबा शिरीचांजी महराई जे सजे कानवेच मास दी मुंद्रा अते सेर उपर सोने रंगियां बवराना सान बाल वस्तां तो लेके बाबा शिरी चांजी महराजी ने मनुहारी लीलामा शुरू करदतियाani था एसे परकार बाबा शिरी चांजी महराज कमली है सेवक सड़े दुनिया तारदे तारदे जगनात पूरी जा पुंचे समुन्दर दे किनारे ते तू उना ता के उना ने आसन जमाल या दूर दूर तों लोग दर्शना नू उने शुरू हो गए इलाही रूप तर्थी ते वेख के अंबर भी डंडोता करन लग पया जटा जूट तपस्वी कानवेच माजदा मुंद्रा वेख के लोग कह रहे सन एह ता आप परमेशर दी जोथ दुनिया नू तारन ले आये हन तरा तरा निया लोग दाता मांग दे सन पर शक्ती वांदे द्वारे तों कोई भी सवाली निराश होके नहीं गया जो जो किसे ने मंगया बाबाजी ने खोश होके देता ते रता भी मत्यते वट नहीं पाया जगत पे खारी फिरत है सब को दाता राम दे कथना नुसार सारे जहान ने रज रज के चोडियां परियां दौलत वाले नू दौलत बक्षी बे अलाद वाले नू अलाद बक्षी बे रोजगारे नू रुजगार बक्षया ते रोगी नू रोगता बक्षी गल की जो भी आया सोपर पूर होके गया तनगुर नानक पाशाजी दे लाडलेस पुतर तनबाबा शिरीचन जी महराई सर्व शक्तीमान बाल ब्रह्मचारी योगी राज जो उदासिन पेख दे चंडे जगनात पुरी विच बुलाद का रहिस हैं एस तरह महराई दी वडेई सोन के जगनात पुरी दा राजा उदे सैन नानू पंडत वजीर ते राणी सने बाबा जी दे दर्शानू आया ते हीरे लाल जवाहरात कई पदार था के उसने पेट की ते पर बाबा जी ने सब वापस कर दते ते केहा एस अड़े किसे काम नहीं जद दुनिया त्याग दती है ता एना पदार था ना क्यों मोग करिए बाल ब्रमचारी बाबा जी ने उसनों उपदेश दिता पर राजा हत बनके नमशकार करके कैन लगा महरबान जी किरपा निधान जी जानी जान जी मेरे दिल दी मुराद पूरी कर दो इड़े वड़े राजपा अगनू सम्भालन लई मेरे कर कोई लाल नहीं है तुसी दिना दे सहारे हो दाता हो तो अड़े दरते किसे गल्दी थोड़ नहीं मेनू जोशियां ते नजूमियां ने जोटश दे हिसाब लाके पंड़ताने पुरान वेद खोल के दस्या है के तेरे कर सत जनम तक पुतर नहीं हो सगदा दातार जी दसो मैं के में इस जहान ते जीवां उतर बिना मेरा जीवन बेस वादा है मेरे लिए जगते हनेरा है ए सारा राजबाग तखत ताज शाही महल सुन्दर राणियां सुन्दर बाग सजावटां मेरे दलनू मोहन दी बजाए खान नू बेंदियां हन तुसी मेहरां दे समुंदर हो द्यालू हो मेरे ते दया करो मेरी किसमत नू रंगो मैं जहान तों ने रासा ना जावां राजे दी दर्दापरी जोदडी सोणके बाबा शिरी चांजी मेहरावे चाए बाबा इदे सोणे बोल फारके मुखों बचन निकले जा राजन तेरे का अर्चन्नों सोणा मक्नों कूला मिश्रियों मिठा दुद्धों चिटा सुंदर सोणा सुडौल चंगा पागवान तेर परता वड़ा लड़का प्यादा होएगा निराश ना हो खुले दिलनाड ग्रिबानु दान देयाकर सादां संतां लोडवनदानिया लोड़ां पूरिया करयाकर पुख्यां दे टेड़ परयाकर नंगयां दे तन कजयाकर दुखी गरीब दी मदद करयाकर सक्षत रमधा प सारक सुख तेरे पिछे-पिछे पौण गे जे तु अपने मन नूं जितेंगा ता दुनिया नूं जितलेंगा तेरा लड़का भी चंगा तेज परतावळा होवेगा जा मौज कर जाद इस तरह महराय ने वरादी वर्खा किती ता राजा नहालो नहाल हो गया ते चरना ते डेख पया सौ सो महराय दा शुकर किता ते छुटिया लेके राज महला विच चाईं चाईं आ गया समा भीदा गया पूरे दस महिने मगरों राजे दे कर बहुत सुंदर लड़के ने जनम लेया वो सलाल दी डलक नाड सारी जगनात पूरी जगमगा उठी राजे ने खूब जशन मनाया गरीबानों साद के मुहों मंगया दान देता जेड़ा विउस दे दबारे ते आया ओ रज के गया जो जो किसे ने मंगया राजे ने ना ना किती उसने अनेवा दौलत लोटाई शाही हुकम जारी कर दते के कोई भी स्वाली खाली ना जाए राद दीब माला किती ते पजन पाठ पूजा ते यग किता गया जंगे जंगे विदवान साद के फिर लड़के दी जनपत्री बढाई गई पर पंडता जोशिया ने फिर रंग वेच पंग पाद दती ते केहा राजन एस तरह लड़के दी उमर केवल ग्यारा साल ग्यारा महिने ते ग्यारा दिन है इस तो बाद तेन्व इस दा दोख विखना पवेगा एह पंडता दे बोल राजन्व सीने ते बंब पंड के वजे ते अखा आगे हनेरा आगया अमीरा ते राणी ने तीरई दिती ते केहा महराज इश्वर दा शुकर करो जिसने पुतर दा मूता दखाया है न की पता ग्यारा साल तक ता मुरादा विखे फिर प्रभू पली करेगा राजन्व सुनके कोई तसली होई ते समा बीदा गया दिन कोई भी सोचा जावे ओह अखीर आही जानादा है समय दा चकर बड़ा तेज है अखीर चलदा चलदा मिथे समय तक आपोजदा है लड़का ग्यारा साल दा हो गया राजे दा गामनार स्रीर अद्दा हो गया जदो दोख मेंने रह गए ता राणी नार सला करके के सानो इस दा दोखना वेखना पवे क्योंकि एदी उमर होण थोड़े दिन ही बाकी रह गई है राज कुमार मों सोने सोने बस्तर पो आके सैर दे बहाने नौकर नाल पेज के जंगल उजाडवेट छड़ाए ते आप नौकर खिसकाए लड़का मसूम सी ओ रुदन करन लगा ते ओधर अचानक काटकड निया जानन हार बाबा शिरी चा दातार पोज गई दातार ने अपने पगदी रख्या करन लई पवन रूप होके फिर जगनात पूरी दे जंगल वेच आके डेरे लाए ते बच्चे नौ थापना देके प्यार दता ते ओह माराज पास सी रेंड लग प्या मुहों मंगे पोजन छाकदा सी पर उस दा दिनो अजाद हो गया ता बाबाजी एक दिन लड़के वाल वेख के कैन लगे क्यों काका की गल है तू संता कोड रहके बेफिकरी दा पोजन खाके भी सुक सुक के तीला हुई जाना है तू दिल दी गल दस जे कोई रोग है ता दस शेर चलके तेन दौई लेदन दे हां बाबाज दे बचन सुनके लड़का फुट फुट के रोण लग पया ते कैन लगा दातार जी मैं इस नगर दे राज दा पुतर हां मेरा जनम संता दे वरलाड होया है ते शाही जोशियां ते पंडता ने मेरी जनम पत्री बना के मेरे पिता नो एक है देता के राजन इस तेरे बालक पिता ने नोकरां दे नाल मेंनो एथे जंगल वेज पेज देता फेर मेरी बात नहीं पुछी जे आप दे दर्शन ना होंदे ता खबरे जंगली जानवर ही मेनो खा जान दे पर मेरी तकदीर चंगी सी जो आप जी दे दर्शन हो गए ते मैं बाच गया है होन दाता जी मौ बाल जती बबाबा शिरी चांजी मसूम बच्चे नो प्यार दिलासा देके कैन लगे काका तेरी उमर ग्यारा साल ग्यारा महीने ग्यारा देन नहीं बलके एक एका देना दा लेके उसनो लेके कैन लगे तेरी उमर तेन एके पाव एक सो ग्यारा साल दी है बच्चे दी खुशी दी हाद ना रही ते महराई दे चरना ते डेख पया फिर तुने दी सेवा वेच लागया ते अंद्रों मरंदा गम दूर होन नाड दिनों दिन वदन फुलन लग पया ओधर बच्चे नू छटके राजा राणी बहुत व्याकुल हो रहे सन पिशली उमर महराई ने बचा दिता ओभी दोख लालेया सी राजे ने अपने सुहिये जदोदा लड़के नू जंगल बे चटाए सी ओधों तो ही चटे होई सन ओना सुहिया ने जाके राजे नू दस्या के तेरा लड़का ज्योंदा है ते ओ ओ ओ थे महांत पस्वीदे तुणे ते सेवा कर रहा है राजे ने सोचया उस दी मौद दी म्यादा समा लंग गया है फिर भी कुझ समा होड ठैर के राजे राणी दे दिला विच पुत्तर दे मिलन दी ते बाबा शिरीचांद महाराई दे दर्शना दी इच्छा होई सो अपनी राणी ते वजीरा अमीरा नाड शाही ठाठ विच कई तोफे लेके हजूर दे चर्ना विच आके हाजर हो गया ते नमशकार करके बैठ गया राणी ने पुत्तर नो वेह के कोटके अपने सीने नाड ला लेया राजे ने भी पुत्तर नो बड़ा प्यार किता फिर महाराई पास बेंती किती के सानो जोशिया पंडता ने कहा सी के इस बचे दी उमर ग्यारा साल ग्यारा महिने ते ग्यार दिनादी है, सो महराजी और आप जिदा की होकम है राजन दे बचन सुनके महराज मेरा वे चाए ते कैन लगे राजन असा इस बच्चे नो दास दता है के और दी उमर दे शाला जों एक एका ते महीने विचों एक एका, ते दिना विचों एक एका लेके, तिन्ने एके नाड़ना जोड़के, पाव 111 साल उमर इसनों दस दती है, होन फिकर करन दी लोड नहीं, तेरा राज पाग, तखत, ताज, एह बड़ी शान नाड़ संबालेगा, चंगे तेज ताप वड़ा पातरियां, फक्करां दे बचना नऴों नीवियां हुंदियां हन, फक्कर फिकियां तक दीरानों रांग दे सकदे हन, रेख विच मेख मार सकदे हन, जोदशीत पंड़त हसा आबदी सेधनाल चल दे हन, पर फक्कर सदा बेपरवा रंदे हन, राब दे यार हुंदे हन, ओना दे बचन अटाल हन, दुनिया दी ताकता एक पासे रही, एना दे बचन रब भी मोड नी सकदा, क्योंकि फक्करां ने अपना आप सब कुछ रब नूं सौंपयां हन्दा है, फिर बच्चे नूं बोले, जा काका अपने माता पितानार जाके राज कर, सातों फकीरां प लगा, मेरे प्राण दाता, तू तान है, ते तान तेरी लीला है, मेरी छोटी जिंदडी, तो अथों लख लख वार कुर्बान है, मैं बलिहार हां, मैं तो अड़ा द्वार छड के, अपने माता पिता नार नहीं जाना, मैंनू राज पाग, माल खजाने दी लोड नहीं, के तुसी मेरे बणो, जाद माता पिता ने बच्चे दे विचार सुने, ता वैराग वेच आके, रुदन करन लगे, बाबा इने राजे राणी नू ती रई देती, ते बच्चे नू हुकम किता, काका, तेरे माता पिता देकार, होर कोई दुजा बाल नहीं है, ओ तेरा दोख तु जदो भी सनु याद करेंगा, असी तेनू आके दर्शन देांगे, तेरा साड़ा, पका इकरार होया। आजन, संसार मिथ्या है, ए सब चिज्यां, बिनस जानवालियां है, असी एनना नाल प्यार नहीं करना, ए सब कुछ ले जाओ, ते सुखी वसो, रसो, प्रभू तो अड़ा सहाई होवेगा। सो इस तरह दातानाल मलो मलो होके, राजा राणी बाबा जिनू नमशकार करके, वापस अपने महला वेच पोज गए, ते सारी जगनात कुरी वेच, खुशियां मनाईयां गईयां। गरीबा नो दान वंडे गए, क्योंकि राजकुमार दा ए नवा जनम होया सी, राजे ने जिते समुदर किनारे, बाबा शिरी चन जी ने असन लाया सी, उते काफी तन खर्च के, शान दार, बाबा शिरी चन जी दा आश्रम बना जटा, ते उस आश्रम दे ना, कुछ जमीन लाज़ती, तांके आए गए साधा संता दी, सेवा हों दी रहे.